नमस्कार साथियों, धमाकेदार अपडेट निकल के आ रही है जो कि आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं देने वाला हूँ। आपको बता दूँ कि सोशल बिको डॉट को की वेबसाइट पर अगर आप वहाँ पर जाते हैं तो वहाँ पर आपको पहला न्यूज़ देखने को मिलता है जिसमें ये बताया गया है कि PF pension verdict next week. क्या है पूरी खबर आपको बता दूँ इसमें कि जो पीएफ पेंशन का मैटर है वो नेक्स्ट वीक यानी आपके इकतीस से लेके जब तक शनिवार नहीं आता, यानी शुक्रवार तक के मैं पाँच दिनों को मान के चलता हूँ, तो सोमवार से लेके अगला जो सोमवार है, अगर आज की डेट की बात की जाए तो आज आपका है शुक्रवार, आ, नहीं आज आपका शनिवार है, यानी कल रविवार, उसका सोमवार से लेके शुक्रवार के बीच में जो है E P S ninety five pension से Higher Pension का जो मामला है उसके ऊपर जो है प्रोडिक्शन यानी वर्डिक्ट जो है, यानी जो Supreme Court का फैसला है वो आ सकता है, क्योंकि आपको पता है ग्यारह अगस्त को ही जजमेंट जो है, ग्यारह अगस्त को ही सुनवाई जो है कंप्लीट हो चुकी थी और फैसला जो है सुरक्षित रख लिया गया था। मोस्ट प्रॉब्ली ये पूरी बात की संभावना इसलिए जताई जा रही है क्योंकि अगर आप इनका ये कंटेंट पढ़ते हैं तो इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है इसकी प्रोबेबिलिटी इस वजह से हो जाती है क्योंकि जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो अठा आठ नवंबर को रिटायर होंगे, यानी इस बात का जो लॉयर्स हैं, जो पीएफ ईपीएफ से जुड़े हुए लोग हैं, उन लोग को पूरी प्रबल संभावना है कि वो रिटायर होने से पहले कुछ ऐसा ऐतिहासिक करके जाएंगे जो कि जिसको कि याद रखा जाएगा। यानी कहीं ना कहीं इस बात की पूरी संभावना जताई जा रही है कि आने वाले समय में आपको जो है अगले हफ्ते में, ज़्यादा दिन नहीं रह गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चीफ जस्टिस ललित जी के बारे में पूरी जानकारी इस, इस आर्टिकल में दी गई है, सोशल बिको डॉट को की वेबसाइट पे है। इसमें कहा गया है स्पष्ट रूप से कि इस बात की प्रबल संभावना है कि जो जजमेंट है वो इसी वीक में आ जाएगा, यानी जो अगला वीक आने वाला है उसी वीक में आ जाएगा। और साथ साथ एक बात यहाँ पर एक संभावना ये भी जताई जा रही है कि जो, जो भी जज रिटायर होने वाले होते हैं जनरली वो कुछ ना कुछ ऐतिहासिक फैसला दे के रिटायर होते हैं, तो इस बार इनके लिए इसी फैसले का उम्मीद ये किया जा रहा है क्योंकि अभी तक का ऐसा एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि जो भी जजेस जो है रिटायर होने, होने वाले होते हैं या फिर जाने वाले होते हैं रिटायर के समय, वो पहले कुछ कुछ ऐतिहासिक निर्णय जरूर लेते हैं जिसको उनको याद किया जाए। तो इस बात की भी प्रबल संभावना लगाई जा रही है कि अब Higher Pension का जो मामला है वो आपका सुनवाई कर लिया जाएगा अगले हफ्ते में। और मलयालम के कई न्यूज़पेपर है उन्होंने इसको फ्रंट पेज, फ्रंट पेज पे जो है कवर किया हुआ है कि ये हो सकता है कि जिसका काफ़ी लंबे समय से इंतजार रहा हो उसका इस तरह से धमाकेदार कुछ आपको अपडेट देखने को मिले अगले हफ्ते में, यानी सोमवार से लेके आपके शुक्रवार तक के बीच में कोई ना कोई फैसला आ सकता है। और ये बहुत ही बड़ा हो सकता है क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी लंबा समय आपको पता ही है कि चलता आ रहा है, काफ़ी लंबे समय से पेंशनर्स की मांग रही है और कई ई पी एफ ओ ने काफ़ी बार जो है अपना रीट पी रीट पिटीशन जो है डायल, डायल किया, नहीं तो केरला हाई कोर्ट के फैसले के ऊपर ही जजमेंट जो था उसे फाइनल कर लिया गया था, लेकिन चूंकि Supreme Court में ई पी एफ हो गया और इसलिए मैटर इतना लंबा खींच गया है, नहीं तो अब तक पेंशनर्स का जो Higher Pension का मुद्दा था वो सॉल्व हो गया होता। लेकिन अब यह इस बात की भी प्रबल संभावना है कि आपको ये जो है कुछ धमाकेदार हो सकता है अगले हफ्ते में देखने को मिल जाए, प्रबल संभावनाएं हैं। मतलब आ, आप कह सकते हो कि अराउंड 85 टू 90% चांसेस है कि आपको फैसला देखने को मिल जाए। ये भी एक संभावना है, 100% कुछ भी नहीं हो सकता है, बट संभावना यही है क्योंकि इस, ये एक ऐसा मैटर है जिसका कि फैसले, जिसका कि सुनवाई कंप्लीट हो चुका है, सिर्फ इसमें निर्णय देना है तो निर्णय दिया जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
तो सिर्फ निर्णय दिया जाना है कि इसका ऐसा नहीं है कि सुनवाई अभी डे टू डे हियरिंग हो रहा है या फिर इसका हियरिंग है, इसका पूरी हियरिंग हो चुकी है तो कंप्लीट हो चुकी है। और उसका खुद जो है इस बात की भी प्रबल संभावना है कि यू यू ललित जी यानी जो चीफ जस्टिस हैं वो खुद ही इसका अनाउंस कर दें, यानी उसका जजमेंट दें, ये उनके नाम से ही या उनके सिग्नेचर से इसको कंप्लीट किया जाए। तो ये भी प्रबल संभावना है, Supreme Court का ऐतिहासिक फैसला होगा और ये अपने आप में बहुत कुछ राहत देने वाला रहेगा। EPS के करीब आपके सत्तर से ऊपर, सत्तर लाख से ऊपर जो पेंशनर्स हैं देश भर में, करीब सत्तर से लेकर अस्सी के बीच में जो पेंशनर्स हैं और उनके डिपेंडेंट को अगर जोड़ लिया तो वो कई कई करोड़ों पे लोग हो जाते हैं। तो, तो उन सभी के लिए काफ़ी राहत भरा फैसला रहेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं ये फैसला जो है एक रिफॉर्मिव फैसला कहलाएगा, एक, एक रिफॉर्म लेके आएगा पेंशन जगत में या फिर पेंशनर्स के लिए या बुजुर्गों के लिए, आने वाले पीढ़ी दर पीढ़ी के लिए, कई पीढ़ियों के लिए काफ़ी ऐतिहासिक फैसला और काफ़ी जो है उनके, उनको काफ़ी सपोर्टिव रहेगा। जैसे कि सिर्फ जो डायरेक्ट पेंशनर्स बेनिफिट है उनके लिए नहीं, जो उनसे संबंधित लोग भी हैं जो कि इनडायरेक्टली जुड़े हुए हैं, जो पेंशनर्स से जुड़े हुए हैं, उनका भी काफ़ी लोग हैं, क्योंकि देश बहुत बड़ा है, पेंशनर्स की संख्या भी कई करोड़ों में है। तो अगर ये फैसला आता है तो ये अपने आप में बहुत ऐतिहासिक रहेगा और मैं समझता हूँ कि हर प्रिंट मीडिया इसको काफ़ी बढ़ा चढ़ा के उस समय दिखाएगा। यानी जो लंबे समय का इंतजार रहा है पेंशनर्स का, संघर्ष का, वो हो सकता है कुछ धमाकेदार करके आपको देखने को मिल जाए। खैर ये सब प्रबल संभावनाएं हैं, जो कुछ आएगा वो तो वक्त बताएगा, लेकिन वक्त ज़्यादा नहीं बचा है। जैसा कि पेंशनर्स ने करीब छः साल से लेकर आठ साल के पहले से ही वो उनका जो प्रयास है, वो उनका एक युद्ध जो चल रहा है, इस युद्ध स्तर पे तमाम प्रकार से वो चलता आ रहा है, वो अभी भी सतत रूप से जारी है। अगर आप उनके प्रयास को देखते हैं तो वो प्रयास संसद से लेके और आपके एक तहसील स्तर से लेके संसद से लेके ऐसा कोई जगह नहीं रहा है, ईपीएफओ कार्यालय से लेके हर जगह जो है पेंशनर्स पहुँचे रहे हैं अपनी मांगे विभिन्न प्रकार से, चाहे वो आंदोलन का माध्यम रहा हो, चाहे वो अपना एक ऐतिहासिक मूवमेंट रहा हो, कई कई ऑर्गेनाइजेशन जो एन जी ओज होते हैं कई प्रकार से उसमें जुड़े, कई कई जो फ्रंट व्यूज़ के फ्रंट में प्रिंट मीडिया थे उनसे भी लोगों ने टाई अप किया, उस तक बात पहुंचाने की कोशिश की है। लेकिन कई प्रकार से मतलब देखा जाए तो कई काफ़ी लंबे लोग उसमें जुड़े, काफ़ी काफ़ी लंबे समय से पेंशन में जुड़े और उसके बाद छोड़ते गए, जुड़ते गए, लोग जुड़ते गए, लेकिन इनका प्रयास अभी भी जो है आ, चल रहा है। संघर्ष का काफ़ी संगठन ऐसे ऐसे जो कि स्टार्टिंग में जुड़े थे कुछ साल पहले, लेकिन उसके बाद उन्होंने प्रयास करना बंद कर दिया, उन्हें इस बात का यकीन हो गया कि अब ऐसा नहीं होगा। लेकिन अगर ये कुछ फैसला इस प्रकार का आता है तो ये सभी के लिए काफ़ी एक राहत भरा फैसला रहेगा और ये चीफ जस्टिस का एक ऐतिहासिक फैसले के रूप में माना जाएगा, इसे एक ऐतिहासिक निर्णय जो है आ, कहा जाएगा चीफ जस्टिस की तरफ से, क्योंकि यह फैसला जो है अपने आप में बहुत कुछ परिवर्तन कर सकता है या एक न्यू रखेगा भविष्य के स्कीम्स के ऊपर, भविष्य की जो भारत की आपकी पेंशन स्कीम आने वाली है या फिर जो पेंशन स्कीम चल रही है उसके ऊपर, और कहीं ना कहीं इस फैसले का इम्पैक्ट जो है और अन्य जो पेंशन स्कीम्स हैं जिसको जैसे कि आपके और भी तमाम तरह के पेंशन स्कीम है उन सबको भी एक कहीं ना कहीं उसके ऊपर भी एक बहुत गहरा छाप पड़ने वाला है। तो ये भविष्य के गर्व की बात है, लेकिन देखना यह है कि जजमेंट में क्या आता है।
लेकिन जिस हिसाब से लोगों की संभावनाएँ हैं और यकीन है, संभावनाएँ हम नहीं कह सकते, आप इसको कह सकते हैं कि करीब करीब यकीन है सभी जो जो आपके इनसे जुड़े हुए लॉयर्स रहे हैं, जो वकील रहे हैं, जिनका दिन रात जिन्होंने संघर्ष किया है, जिन्होंने ये प्रयास किया है कि किसी तरह इस मुद्दे को सॉल्व किया जाए, क्योंकि यह मुद्दा किसी आ, आ, आप कह सकते हो कि इसमें उन लोग वो लोग जुड़े हुए हैं जो कि समाज के आ, सबसे बुज़ुर्ग लोग हैं, जो उसकी सब समाज के सबसे वंचित लोग जिसको आप कह सकते हो एक तरह से, क्योंकि उनका अवस्था जो है वो साठ वर्ष के ऊपर के लोग हैं। वो कोई युवा नहीं है, वो कोई बच्चे नहीं है, या फिर वो कोई उस एज में भी नहीं है कि वो आपसे इस तरह से फ़ाइट कर सके या सिस्टम से फ़ाइट कर सके। उनका एज काफ़ी अधिक है और वो लोग जुड़े हुए हैं। अगर उनके लिए फ़ैसला आता है तो ये अपने आप में बहुत ही ऐतिहासिक रहेगा और उम्मीद है, देखना यह है कि क्या आता है फ़ैसला। खैर जो भी फैसला आएगा आपको सबसे पहले प्रोवाइड किया जाएगा यहाँ से। सोशल बिकू हो या फिर बिकू इन्फो चैनल हो या फिर सोशल बिकू डॉट कॉम की वेबसाइट हो, वहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है ऑन टाइम प्रॉपर वैल्यू के साथ प्रॉपर इन्फॉर्मेटिव वे में समझा दिया जाएगा, दे दिया जाएगा। खैर फैसला आने अगर पॉजिटिव फैसला आ भी जाता है उसके बाद में तीन से चार महीने तक लगेंगे आपके पेंशन को वृद्धि होने में, कैलकुलेट करने में, पूरा प्रोसेस होने में कम से कम तीन से चार महीने या पाँच महीने भी लग सकते हैं, ऐसा भी कहा गया है ई पी एफ ओ वकीलों के ज़रिए, क्योंकि वो पूरा सिस्टम है उसको कैलकुलेट किया जाएगा, उसके बाद उनको पेंशन जो है वृद्धि करके दी जाएगी, तो उसमें भी चार से पाँच महीने तक का समय लग सकता है। लेकिन सबसे पहला कड़ी है कि फैसला आना, तो अगला स्टेप जो है आपका फैसला स्टेप फैसला के लिए ही है, क्योंकि सुनवाई पूरी कर ली गई है। तो यही एक छोटा सा मैसेज था, मैं समझता हूँ कि काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा आप लोग के लिए। आपके जो भी राय होंगे कमेंट में दीजिएगा, शेयर करिएगा। और आप लोग के पास अगर व्हाट्सअप नंबर नहीं है तो आप हमसे व्हाट्सअप पे भी जुड़ सकते हैं, आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि मैं आपको व्हाट्सअप नंबर भी देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख लीजिए, ये है सोशल बिकू का official website W W dot social Biku dot co. और अगर आप नीचे की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर आपको व्हाट्सअप नंबर में मिल जाएगा eight eight two six zero five double zero four five. ये नंबर आप सबसे नीचे देख पा रहे हैं, ये व्हाट्सअप नंबर है। आप सबसे यही कहना चाहूँगा कि आप लोग फ़ोन ना करें, वो जो भी मैसेज है, जो भी क्वेरीज रहेगी, जो भी आप कुछ अपना खुद भी अपना बात रखना चाहते हैं तो उन सभी को व्हाट्सअप के माध्यम से आप भेज दें, या फिर ईमेल भी कर सकते हैं W W social Biku dot at Gmail dot com पर यहाँ पर मैसेज भी कर सकते हैं। जो भी आपकी क्वेरी रहेगी उसको सॉल्व किया जाएगा। लेकिन मैं आप सबसे ही बार बार कहूँगा कि आप लोग फ़ोन ना करेंगे, मैसेज करिए, ईमेल करिए, उन सभी का आपको जवाब मिलेगा। और अगर आप भी कुछ कहना चाहते हैं या फिर कोई आप अपनी बात रखना चाहते हैं तो आप एक वीडियो बना के, शॉर्ट वीडियो बना के सोशल बिकू डॉट के व्हाट्सअप नंबर पर आप भेज सकते हैं और आपका वीडियो भी पब्लिश कर दिया जाएगा। आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का दोस्तों, अपना बहुत ख्याल रखिए, धन्यवाद।